नमस्कार, NishaMadhulika डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम खट्टा मीठा पोहा नमकीन बनाएंगे। खट्टा मीठा पोहा नमकीन सभी को बहुत पसंद आता है और बच्चों को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो आइए खट्टा मीठा पोहा नमकीन बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने दो कप मोटे वाले पोहे लिए हैं। ग्राम्स में 200 ग्राम पोहे हैं। 200 ग्राम मूंगफली के दाने हैं, एक कप मूंगफली के दाने हैं, एक कप नमकीन सेव हैं और एक चौथाई कप किशमिश, टाटरी दो बड़े चने के बराबर, तीन चौथाई छोटी चम्मच नमक या स्वादानुसार नमक ले लेंगे, दो टेबल स्पून चीनी, हल्दी पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच और तेल पोहा तलने के लिए। खट्टा मीठा पोहा नमकीन बनाने के लिए सबसे पहले हम पोहे को तलकर तैयार करेंगे। कढ़ाई में तेल डाल करके गरम करते हैं। तेल गरम हो गया है। हमें पोहा तलने के लिए अच्छा गरम तेल चाहिए, तो तेल में हम थोड़े से पोहे डालते हैं। पोहे तैरकर ऊपर आ गए हैं। इन्हें हम हल्का सा क्रिस्प कर लेंगे और पोहे को निकाल लेंगे। पोहे को इस तरीके से किसी प्याले के ऊपर छलनी रख लें और उसमें निकाल करके रखें ताकि जो एक्स्ट्रा तेल पोहों से निकलेगा वो प्याले में चला जाएगा। और जिस समय हम निकाल रहे हैं पोहे उस समय गैस धीमी कर लें। गैस को वापस तेज कर देंगे और तेल को गर्म होने देंगे। और तेल जब अच्छे से गर्म हो तभी पोहा डालेंगे। अगर तेल कम गर्म होगा तो पोहा एकदम फूल करके नहीं आएगा। और हल्का सा चलाएंगे, क्रिस्प हो गया ये, और गैस हम मंदी कर देंगे। और ये जो तला हुआ पोहा छलनी में है इसे हम बड़े प्याले में निकाल लेते हैं ताकि हम दूसरा पोहा इसमें निकाल सकें। हमने सारे पोहे तलकर तैयार कर लिए और तेल को हमने छान लिया है, क्योंकि नीचे नीचे पोहों का जो आ, हल्का हल्का सा चूरा बैठ जाता है जल करके, वो हमने छान करके हटा दिया। और अब हम तेल को हमने फिर से कढ़ाई में डाला और अब हम मूंगफली के दानों को तलकर तैयार करेंगे। तो मूंगफली के दानों को हम बिल्कुल मीडियम और धीमी आंच पर तलेंगे। लगातार चलाते हुए इन्हें हल्के ब्राउन होने तक तल लेंगे।
मूंगफली के दाने हल्के ब्राउन हो गए हैं, दानों से अच्छी खुशबू आ रही है और हमने इन्हें छः सात मिनट इसी तरीके से चलाते हुए बिल्कुल धीमी गैस पर भून लिया है। इन्हें निकाल लेते हैं हम और गैस बंद कर देते हैं। इन्हें भी छलनी में ही रख लेते हैं। ये हमने सारी चीज़ें तल करके तैयार कर ली हैं और अब हम इसके लिए मसाला बना लेते हैं। मसाले में हमने ये चीनी ली है, चीनी, नमक और इसी में हम टाटरी डालेंगे। टाटरी के ये बड़े दाने हैं, इनको हम थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं क्योंकि ये मिक्सर में चलेंगे नहीं अच्छे से। इसी में डाल देते हैं टाटरी को और अब इसे बारीक पीस देंगे। ये मसाले को हमने एकदम बारीक पीस करके तैयार कर लिया। कढ़ाई में बचा हुआ तेल हमने सारा प्याले में निकाल लिया, छान लिया और अब हम इसमें वापस एक टेबल स्पून तेल डालेंगे। गैस हमारी बंद थी, कढ़ाई गरम है, तेल गरम है और गरम तेल में हम ये हल्दी पाउडर डाल देंगे। हल्की सी गैस ऑन कर देते हैं। हमें बिल्कुल जरा सा हल्दी पाउडर को भूनना है, बिल्कुल हल्का। ये हमारा हल्का सा हल्दी पाउडर भुन गया, गैस बंद कर देते हैं और ये हल्दी वाले तेल में तले हुए पोहे वापस डाल देंगे। मूंगफली के दाने भी डाल देंगे। काफ़ी तेल प्याले में आ गया है निचोड़ के। किशमिश भी डाल देते हैं और ये सेव भी डाल देते हैं। सारी चीज़ों को मिक्स करते हैं और ये जो हमने मसाले एकदम बारीक पीस कर तैयार किए हैं, इन्हें भी डाल देंगे। और सारी चीज़ों को हमें तब तक मिक्स करना है जब तक कि हल्दी का रंग सारी जगह हमें एक सा नहीं दिखाई देने लगता। गैस बंद है हमारी। ये सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। बिल्कुल हल्दी का कलर भी सारे पोहे के ऊपर चढ़ गया है, एक जैसा दिख रहा है और हमारी खट्टी मीठी poha namkeen बन करके तैयार हो गई है। तो अब हम नमकीन को प्याले में निकाल लेते हैं।
खट्टा मीठा पोहा नमकीन बनकर के तैयार है। बहुत ही अच्छा नमकीन बना है और नमकीन को पूरी तरीके से ठंडा होने दीजिए, चार पाँच घंटे बाहर ही रहने दीजिए। इसके बाद कंटेनर में भर करके रख लीजिए और जब भी आपका मन हो दो तीन महीने तक निकाल कर खाते रहिए। आप खट्टा मीठा पोहा नमकीन बनाइए, खाइए और अपने अनुभव NishaMadhulika डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। के।